सुंदर और गोरा चेहरा किसे पसंद नहीं? और यही कारण है कि ग्लोइंग स्किन पाने के लिए लोग अलग अलग तरह के ब्यूटी प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करते हैं और महंगे महंगे ब्यूटी ट्रीटमेंट्स भी करवाते हैं। मेकअप और कुछ कॉस्मेटिक्स का इस्तेमाल करने से कुछ देर के लिए तो फेस को ब्यूटीफुल बनाया जा सकता है, लेकिन नेचुरल खूबसूरती पाने के लिए आप किसी मेकअप या फिर किसी क्रीम का सहारा नहीं ले सकते। अगर आपका रंग सांवला है तो आप घर पर ही कुछ ऐसे ट्रीटमेंट कर सकते हैं जिससे कि आप अपने रंग को निखार सकते हैं। अपने रंग को निखारने के लिए आप क्या कर सकते हैं, किस तरह से कर सकते हैं, इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो के अंदर समझाऊंगी। इसके अंदर आपको दो चीज़ों का इस्तेमाल करना है। एक तो आपको इसके लिए लेना है दही यानी कि योगर्ट। दही में एंटीऑक्सीडेंट और एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज होती हैं जो हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती हैं। स्किन को अंदर से क्लीन करने के लिए दही हेल्प करता है। अगर आपका रंग सांवला है या फिर आप अपने रंग को और निखारना चाहते हैं तो दही आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा इंग्रेडिएंट है। दही से हम अपनी स्किन को कोमल और स्मूथ बना सकते हैं और इसके साथ साथ अपनी स्किन को निखार भी सकते हैं। दूसरी चीज़ इसके लिए इस्तेमाल करेंगे हल्दी पाउडर। हल्दी का मेनली यूज़ हम सब्जियों के लिए करते हैं, सब्जियों की रंगत को निखारने के लिए करते हैं और पुराने समय से लोग अपने रंग को, अपने फेस को निखारने के लिए भी हल्दी का यूज़ करते आ रहे हैं। और वही हल्दी से आज हम भी अपने रंग को निखारने के लिए रेमेडी तैयार कर रहे हैं। तो आपको इस रेमेडी को तैयार करने के लिए क्या करना है, एक क्लीन बाउल के अंदर दो चम्मच आपको दही के लेने हैं। अब इस दो चम्मच दही के अंदर आपको आधा चम्मच हल्दी पाउडर का डालना है। दोनों चीजों को अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद ये हमारा एक फेस पैक बन गया है, क्योंकि इसके अंदर हमने दही और हल्दी को दोनों चीज़ों को मिक्स कर लिया है और हमारा फेस पैक तैयार हो गया है। अब आप इसे अपने फेस के ऊपर बड़ी आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। आप किसी ब्रश की हेल्प से या फिर अंगुलियों की हेल्प से अपने पूरे फेस के ऊपर इस रेमेडी को लगाएं। अच्छी तरह से अपने पूरे फेस के ऊपर लगाकर इस रेमेडी को 15 मिनट के लिए आप सूखने के लिए छोड़ दें, क्योंकि इसके अंदर दही और हल्दी ऐड की थी तो हल्दी थोड़ा सूखने में टाइम लेगी। 15 मिनट तक आप वेट करें और 15 मिनट के बाद उसको सूखने के लिए छोड़ दें। जब सूख जाएगी तो हल्के हल्के आप रब करते हुए उस रेमेडी को उतार दें। पहले आपको उस रेमेडी को उतारने के लिए पानी का यूज नहीं करना, अपने हाथों से ही हल्के हल्के रब करके उस रेमेडी को उतार देना है। उसके बाद अपनी स्किन को, अपने फेस को ठंडे पानी के साथ अच्छी तरह से धो लेना है।
जब आप अपने फेस को धोएंगे तो आपको दही और हल्दी की वजह से खुद ब खुद निखार नजर आएगा। कुछ दिन अगर आप इस रेमेडी का इस्तेमाल कर लेते हैं तो इससे अगर आपकी ड्राई स्किन है या फिर स्किन बेजान हो गई है वो भी निखर जाएगी। दही से हमारी स्किन के ऊपर बहुत अच्छे से ग्लो आएगा। तो ये बिल्कुल नेचुरल रेमेडी है। अगर आप इसका इस्तेमाल हफ्ते में चार बार भी कर लेते हैं तो भी आपको कोई भी रिएक्शन नहीं होगी, बल्कि ये आपके रंग को और भी ज़्यादा निखारेगी। आप इस रेमेडी को जरूर ट्राई करके देखें। मैं आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे जरूर लाइक कर दें। अगर आप ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि हमारी वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंच जाएं। हमारी इस रेमेडी को, हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।